दोस्तों, आज हर कोई अपने जीवन में इंग्लिश शब्दों का प्रयोग करना चाहता है ताकि शब्द बड़े ही अच्छे लगे और सभी को आराम से समझ में आ जाए। और आज हम जानेंगे कि अंजीर को इंग्लिश में क्या कहते हैं। इसके साथ ही अंजीर से जुड़े कुछ रोचक तथ्य पर भी विचार करेंगे, तो हमारे साथ बने रहिए। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि अंजीर को इंग्लिश में क्या कहते हैं। दोस्तों, अंजीर को इंग्लिश में फिग कहा जाता है, जिसका मीनिंग होता है एफ आई जी, फिग। अंजीर या फिग का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, अंजीर एक तरह का फल होता है। यह फल खाने में मीठा होता है। इसका रंग हल्का पीला होता है। इसके अलावा कुछ फलों का रंग गहरा सुनहरा भी हो सकता है। साथ ही कुछ फल गहरे बैंगनी रंग के भी होते हैं। यह फल रसीला और गूदेदार होता है। दोस्तों, इस तरह से अंजीर को इंग्लिश में फिग कहा जाता है, जिसका मीनिंग होता है एफ आई जी, फिग। यह हमने जान लिया है। इसके साथ ही अंजीर यानी फिग के कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट भी जान लेते हैं। Interesting fact about fig. First interesting fact, आज कब्ज की समस्या देश के बहुत से लोगों को देखने में मिल जाती है, मगर आपको जानकर हैरानी होगी कि अंजीर प्रतिदिन दो से तीन खाने से कब्ज की समस्या दूर हो सकती है। सेकंड इंटरेस्टिंग फैक्ट, क्या आपको मालूम है कि कैंसर को कम करने के लिए अंजीर का उपयोग होता है, मगर विशेष रूप से पेट और ब्रेस्ट कैंसर कम किया जाता है। थर्ड इंटरेस्टिंग फैक्ट, आज बहुत से लोग बढ़ते वजन को कम करना चाहते हैं, उनके लिए यह फल काफ़ी उपयोगी होगा क्योंकि अंजीर वजन को कम करने का काम करता है। फोर्थ इंटरेस्टिंग फैक्ट, क्या आपको मालूम है कि अंजीर में फाइबर और पोटेशियम पाया जाता है, जो कि एक साथ क्रिया करते हुए रक्त की मात्रा को नियंत्रित रखते हैं। दोस्तों, इस तरह से हमने अंजीर को इंग्लिश में फिग के नाम से जाना जाता है, जिसका मीनिंग होता है एफ आई जी, फिग। यह हमने अच्छी तरह से जान लिया है। इसके साथ ही अंजीर से जुड़े कुछ रोचक तथ्य भी बड़ी विस्तार से जान लिया है। क्या आप ऐसे ही इंग्लिश शब्दों के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं? अगर हाँ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इसी तरह के वीडियो के साथ आपसे मिलते रहेंगे।
तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।